आप लोग के हमारे कुकिंग चैनल में वेलकम है। तो आज हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे बहुत ही कम समय में टेस्टी नाश्ता, जो बन के एकदम परफेक्ट तैयार हो जाएगा और बिल्कुल ही कम समय में अगर इस तरीके से नाश्ते आप बना लेंगे ना तो बार बार यही नाश्ता बनाकर खाना चाहेंगे। ये नाश्ता आप पहली बार देख रहे हैं, पहली बार खाएँगे। चलिए बनाते हैं। नाश्ते बनाने के लिए हम सबसे पहले यहाँ मैदा लिए हैं। अब मैदा में हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे, थोड़ा सा हल्का, और ऊपर से हम घी डाल देंगे। घी को गर्म करके डालेंगे, इनको अच्छा सा मिक्स कर लेंगे मोम। घी डाल देने से ना ये नाश्ता आपको खस्ता जैसे एकदम मुलायम बनेगा और कुरकुरे बनेंगे। या अच्छा से मिक्स करके इनको हम गूँथ लेंगे। जिस तरीके से हम आटे को गूँथते हैं ना रोटी बनाने के लिए, उसी तरीके से इस मैदे को आपको गूँथना है। नमक थोड़ा सा डाल लेते हैं इसलिए कि नमक से थोड़ा टेस्टी लगे। यहाँ हम आट मैदे को अच्छे से हम गूँथ लिए हैं। अब इनको हम आधे घंटे के लिए रेस्ट के रखेंगे ताकि हमारे ये अच्छे से फूल जाए। तब तक से यहाँ दूसरे तैयारी कर लेते हैं। गैस पर हम आ गए हैं। गैस जलाकर हम गैस पर पैन को गर्म करेंगे। इनमें हम डाल देंगे सरसों तेल। सरसों तेल में हम थोड़ी सी जीरा डाल देंगे। जीरा को चटकने देंगे। फिर इसमें हम छोटा छोटा काट कर हरी मिर्च को डाल देंगे। हरी मिर्च और जीरा जब हमारा चटक जाए ना तो इनको थोड़ा सा भूंज लेते हैं। इनको अच्छा सुनहला होने तक भूंज लेंगे हम। अब इसमें क्या करेंगे कि हम दो बड़ा प्याज काट लिए थे छोटा छोटा, इनको डाल देंगे प्याज के। अब प्याज के साथ ही हम थोड़ा सा हल्का नमक डाल देंगे ताकि हमारा प्याज अच्छा सा सॉफ्ट हो जाए, जल्दी से गल जाए। प्याज को अच्छा से हम भूंज लेंगे जब तक से प्याज हमारा सुनहला ना हो जाए, इनको हम भूंज लेंगे अच्छा से। तो यहाँ हमारे प्याज अच्छे से भून चुके हैं। हम आलू को पहले से ही उबाल लिए थे। आलू को हम छिलका उतार कर इनको हम मैस लिए थे। तो मैस कर आलू हम इसमें डाल देंगे। आलू को अच्छा से हम चला लेंगे डालकर, मिस कर। नया वाला आलू है फ्रेंड्स, तब पहले ही हम उबाल कर आलू का छिलका निकाल कर इनको मैस कर रख दिए थे। तो यहाँ आलू को डालकर अच्छा सा मिला लेंगे इनको हम। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इनको अच्छा से ये मैसने वाला से हम मैस लेंगे, क्योंकि जब नया वाला आलू जब ठंडा हो जाता है ना तो बहुत टाइट हो जाता है, तो इसलिए इनको हम मैसने वाला से अच्छा से मैस लेंगे। अब यहीं पर हम कुछ सूखी मसाले को ऐड कर देंगे चटपटा होने के लिए। तो थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और इनमें हम जीरा मिर्च के पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा हम लाल मिर्च के पाउडर डाल देंगे। तीखा के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं लाल मिर्च। अब हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। और स्वाद के अनुसार नमक डालकर इनको हम फिर अच्छा से चला लेंगे। अगर हमारे चैनल पर आप नए देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। और थोड़ा सा अजवाइन मोंगरल डाल देंगे हम, यानी हम आलू का ये चोखा बना रहे हैं। आधा नींबू का रस डाल देंगे, नींबू का रस आधा निचोड़ कर डाल देंगे। इनको अच्छे से मिला लेंगे हम। ऊपर से छोटा छोटा हम धनिया पत्ता को डाल देंगे काट कर इस तरीके से। इन सब चीज़ों को हम अच्छा से मसल देंगे इस मसलने वाला से। देखिए इस तरीके से हम अच्छा से मसल देंगे। तो यहाँ हमारे देखिए आलू का स्टेपिंग एकदम अच्छा तैयार हो गया है। अब हम यहाँ भूल गए थे, आधा चम्मच हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। हम भूल गए थे लहसुन अदरक का पेस्ट आप पहले ही डाल दीजिएगा, जब प्याज भूंज भूंजिएगा ना उसी समय अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दीजिएगा। हमसे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया तो अब हम लहसुन अदरक का पेस्ट डाले हैं तो थोड़ा सा और हम पका लेते हैं तीन से चार मिनट तक। अब गैस को हम बंद कर देंगे। तो यहाँ हमारे आलू का स्टेपिंग तैयार हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं, तब तक से हम चलते हैं दूसरा कुछ तैयारी करते हैं। अब हम इनको हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ हम नाश्ते बनाने के लिए हम अच्छा अच्छा एकदम टमाटर ले लिए हैं। नाश्ते बनाने के लिए आपको लाल लाल टमाटर लेना होगा, पका हुआ। इस तरीके से हम चक्कू से क्या करेंगे ना कि अंदर का सारा हम काट कर जूस जो होता है ना टमाटर का अंदर का बीजा, वो सारा हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर इस तरीके से नाश्ते आप लोग भी बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर आप जो मैदा गूँथ रहे थे ना तो मैदे में आप चाहें तो और कोई चटपटा के लिए कोई मसाले भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ नमक ही डाले हैं। अगर आपको कोई मसाले पसंद है तीखा चटपटा तो आप डालकर मैदे को गूँथ सकते हैं। इस तरीके से हम चक्कू से निकाल कर, चक्कू के नोक से सारे हम टमाटर के जूस निकाल लेंगे, अंदर से बीजा निकाल लेंगे, खाली कर लेंगे अंदर का। इस तरीके से सारे हम निकाल लेंगे एक एक करके। देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ सारे हमारे निकल कर तैयार हो गए हैं। यहाँ हमारे आलू का स्टेपिंग भी तैयार है। हम आप लोग के इसमें हम भर के दिखाते हैं। एक थोड़ा थोड़ा लेंगे या हम टमाटर में भरेंगे इस तरीके से। इस तरीके से हम एक एक करके सारे टमाटर में भर देंगे। आप लोग भी इस तरीके से नाश्ते ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। बहुत ही बनाने में बहुत ही कम समय लगेगा। अगर हमारे चैनल पर आप लोग नए देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर रोज़ रेसिपी आते हैं अच्छे अच्छे। अब बिना ही झंझट के घर का ही कुछ ही सामानों से, हम किचन के कुछ ही सामानों से रेसिपी बनाकर तैयार करते हैं। तो यहाँ एक ही करके सारे हम भर लेंगे टमाटर में। देखिए इस तरीके बहुत ही आसानी से भर जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है भरने में। यहाँ सारे हम इस तरीके से भर के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स और भी रेसिपी हमारे चैनल पर पड़े हुए हैं, चाहे तो आप जाकर देख सकते हैं। अब हम आगे दूसरा तैयारी कर लेते हैं, इनको हम साइड में रख देंगे। तो यहाँ हमारे मैदे वाला जो हम गूँथ के रखे थे ना आटे, तो वो हमारे एकदम फूल के तैयार हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे कि एक लोई ले लेंगे, जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं ना किचन में रेज रोज़, उसी तरीके से हम लोई ले लेंगे या थोड़ा सा हम परथन लगाएंगे। इस तरीके से चकले पर रखेंगे या एक बेलन ले लेंगे। हम रोटी जैसा बेलेंगे, जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं ना पूरे फैमिली के खाने के लिए, तो उसी तरीके से हम रोटी बेल लेंगे, पतला ही बेलेंगे हम।
अगर इस मैदे में आप चाहें तो नहीं बोले कि कोई मसाले भी अगर चटपटा के लिए डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ नमक ही डाले हैं स्वाद के लिए, आप चाहे तो कोई मसाले भी डाल सकते हैं। इस तरीके से रोटी जैसा बेल के पतला इस पर हम एक टमाटर को रखेंगे, जो टमाटर में हम ये भरे थे चोखा, इस तरीके से भर कर इस तरीके से रख कर रोटी पर इस तरीके से हम चुनवटा देंगे फ्रेंड्स। देखिए बहुत ही नए नाश्ते हैं, आप लोग ने इस नाश्ते को कभी नहीं देखे होंगे ना आप खाए होंगे, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही स्वादिष्ट लग, लगा था, हम मैंने एक बार बनाए थे तो बहुत ही अच्छा लगा था, तो फिर मैंने सोचा कि चलो आप लोग के साथ भी शेयर करें। बहुत ही टेस्टी नाश्ता है, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। अगर घर में बच्चे हैं ना छोटे-छोटे तो बहुत पसंद करेंगे। इस तरीके से हम फूल जैसा ऊपर से चुनवटा दे देंगे। देखिए इस तरीके से हम चुनवटा दे देंगे। फिर उसी तरीके से हम रोटी को बेल लेंगे पतला, फिर हम टमाटर को रखेंगे ऊपर से, इस तरीके से टमाटर को रखेंगे। अगर आपका बड़ा टमाटर है तो थोड़ा बड़ा रोटी बेलिएगा, छोटा टमाटर है तो थोड़ा छोटा भी रोटी बेल सकते हैं। देखिए फिर उसी तरीके से हम ऊपर वाले इस तरीके से चुनवटा देंगे, अच्छा से बनाएंगे हम, देखने में सुंदर लगे और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए इस तरीके से ऊपर से हमारा फूल जैसा निकल गया ना, इस तरीके से अच्छा सा ये सटा देंगे ताकि हम जब इनको तले ना तो खुले नहीं। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये नाश्ते बनाते समय ये मैदे वाले जो है ना, इनको ऊपर वाला भाग को अच्छे से सटा लीजिएगा। तो यहाँ हमारे सारे नाश्ते बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत लगता है, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे यहाँ हम तेल को गरम कर लिए हैं। अब हम आप लोग के तल के दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स पैन में उतना ही डालिएगा जितना कि आपको पैन में आ जाए, पैन में ज़बरदस्ती नहीं डालिएगा ना तो फिर उलटने पलटने में आपको दिक्कत होगी। देखिए हम पैन में अभी एक राउंड में डाले हैं, फिर दूसरे राउंड में और डाल लेंगे बचा हुआ। इस तरीके से सारे नाश्ते को हम तल लेंगे। आँच को मीडियम रखिएगा क्योंकि हमको अंदर में टमाटर जो डाले हैं ना तो उनको भी हमको पकाना है, टमाटर को भी पकाना है, इसलिए आँच मीडियम ही रखकर इनको धीरे धीरे पकाइएगा तब ताकि हमारा अंदर से टमाटर भी पक जाए। हाई फ्लेम आँच रखिएगा ना तो ऊपर से ये जल जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अब हमारे देखिए धीरे धीरे करके हम इनको पका लिए हैं। अब इनको निकाल लेते हैं। दूसरे राउंड में भी हम आप लोग के तल के दिखा देते हैं। फिर हम डालेंगे, आँच को मीडियम रखेंगे, इनको उलटते पलटते हुए मीडियम आंच पर हम पका लेंगे। देखिए इस तरीके से हम मीडियम आंच पर उलटते पलटते हुए हम पका लेंगे। इनको भी निकाल लेंगे। इस तरीके से देखिए कितना एकदम कलर चेंज हो गया है, बहुत ही टेस्टी है सब, आज स्वादिष्ट लगेगा ये नाश्ता। आज आप चाहें तो सुबह शाम चाय के साथ भी खा सकते हैं, बच्चों को चाहे तो लंच में भी दे सकते हैं। बहुत बच्चे बहुत खुश होते हैं ये नाश्ते देखकर। हम आप देखिए इस तरीके से सारे नाश्ते बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो गया है, मात्र दस मिनट में। तो यहाँ हम आप लोग के एक नाश्ते को काट कर दिखाते हैं। देखिए इस तरीके से जब चाकू से काटिएगा ना, देखिए कितना एकदम लाजवाब अंदर से आपको दिखेगा। खाने में तो मत पूछिए, गरम गरम एकदम सुबह शाम चाय के साथ बनाकर खाइए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आज के बच्चे को लंच में दीजिए। आज की रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।